सामाइन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामाइन, मैं आप सबका छोटा प्यारा दीनी भाई affukhan यूपी इलाहाबाद से बोल रहा हूँ। आज इंशाअल्लाह हम Farooq Khan laptopbaba के मुंह पे ऐसा इल्मी अंदाज में तमाचा मारेंगे कि जिसकी गूंज इतनी गूंजेगी, इतनी गूंजेगी कि तमाम बरेलवियों की रूह कांप जाएगी इंशाअल्लाह। तो सामाइन, इस वीडियो को खूब सुने, खूब शेयर करें, अपने अपने चैनल पे इसको अपलोड करें, डाउनलोड करके खूब शेयर करें। कोई दिक्कत नहीं है, कोई, कोई कॉपीराइट नहीं है, इसको खूब शेयर करें। ये हैं मौलाना Farooq Khan Razvi laptopbaba उर्फ़ लैपटॉप की नागिन। ये नागिन है क्यों? क्योंकि भाई ये जब भी ज़बान से बोलता है ना, इतनी बदज़बानी करता है, जहर बोलता है, जहर। क्यों? क्योंकि हमारे अल्लाह के नबी को मानता ही नहीं है ना भाई। हमारे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना प्यार से बोलते थे, बाद में इतनी नरमी थी, अखलाक था, ठीक है, मीठी एकदम बात थी। ये बिल्कुल उनके उलट काम करता है। क्यों? क्योंकि ये बीस हज़ार रुपया लेता है और ये पब्लिक के लिए और पब्लिक के कहने पे कुछ भी उल्टा सीधा बोल देगा, किसी की माँ बहन को उल्टा सीधा बोल देगा, गाली दे देगा, तोहमत लगा देगा, गाली दे के चैलेंज कर देगा। ये पब्लिक का पैसा खाता है और पब्लिक के कहने पे ये भाई ये दीन का काम करता है। एक्चुअल में ये दीन का काम कर ही नहीं रहा है, ये अपना धंधा कर रहा है, धंधा। आइए आज इसके धंधे की आज इंशाअल्लाह हम लोग वाट लगा देंगे, वाट।
लेकिन क्या मैं पब्लिक डिमांड पे ज़्यादा नज़र रखता हूँ।
हाँ पब्लिक, ये पब्लिक है, सब जानती है, ये पब्लिक है। अजी अंदर क्या है बाहर क्या है सब पब्लिक जानती है भैया, चाहे वो मेरे भाई बरेलवियों की हो, deobandi यों की हो, ahlehadees ओं की हो या नॉन मुस्लिम हो, भाई पब्लिक है वो सब जानती है। तो इसने खुद कबूल कर लिया कि ये पब्लिक से भाई ये पैसे लेता है बीस हज़ार रुपये एक बार जाके भाषण देने के, और इसने खुद कहा कि पब्लिक के कहने पे, डिमांड पे भाई हम बात करते हैं। आगे सुनिए क्या कहते हैं।
अब शिद्दत वाला सुन लो, इसकी जमात अगर सुन रही हो तो अच्छी बात है, नहीं सुन रही तो सुना देना। अगर ये वाकई अपने बाप की और माँ की हलाली औलाद है, हराम की औलाद नहीं है,
हाँ तो भैया इसका जवाब ये है कि हमारे जो भाई अहले सुन्नत ahlehadees का जो मनहज है, उनके वहाँ भाई तीन तलाक एक ही होती है, तो हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह भाई कौन हो गए, हलाली। और इनके वहाँ भाई तीन तलाक तीनों हो जाती है, बीवी हराम हो जाती है, फिर इसको वापस लाने के लिए हलाला करवाना पड़ता है, तो हलाले की पैदावार होते हैं हरामी। तो साबित हो गया Farooq Khan laptopbaba भाई वो अब भाई जानने वाले जान गए होंगे। आगे आइए।
अगली बार जब ये चीता कैंप आए तो ये मुझसे munazra करे, मैं इसको चैलेंज करके जा रहा हूं कि ये किताब कहाँ है दिखा दे।
हाँ, ये मैं चैलेंज करके जा रहा हूँ कि वो जो भाई किताब है गौसे आज़म वाली वो कहाँ है, ये चैलेंज करके जा रहा है। तो इंशाअल्लाह वो चैलेंज हम पूरा करेंगे और तुम्हारे मुंह पे इल्मी तमाचा। अल्हम्दुलिल्लाह आज से एक साल पहले भी affukhan ने मारा था तुम्हें डायरेक्ट फ़ोन करके, और आज इंशाअल्लाह एक साल बाद तुम्हें इल्मी अंदाज में जो तुम मांग रहे हो तुम्हारे मुंह पे मार देंगे। अब तुम्हारा भैया क्या होगा, क्या होगा? और तुम ये जो बार बार कहते हो ना munazra कर ले, munazra कर ले, भैया तुम हो muqallid, ठीक, और muqallid munazra कर नहीं सकता है, ठीक है भाई, जो muqallid होता है वो munazra कर नहीं सकता है, तो तुम कैसे munazra करते हो? और तुम्हारे तो भाई जो जमात वाले हैं उन्होंने कह दिया है कि Farooq Khan laptopbaba वो आलिम नहीं है, तो जब तुम आलिम नहीं हो तो काहे के लिए munazre का भाई तुम कहाँ चैलेंज कर रहे हो? तुमको hadees पढ़ने की भाई तौफीक नहीं है, आधी लाइन की hadees तो तुमको आती नहीं पढ़ना, मंता शब्बा हब्बा पब्बा पता नहीं क्या क्या पढ़ जाते हो, तुम चैलेंज कर रहे हो munazre का, क्यों आवाम को बेवकूफ़ बनाते हो यार? चलो आगे सुने। ये देखो भैया बीस हज़ार रुपये भैया पब्लिक ने दिए हैं, शो बहुत अच्छा चल रहा है, पब्लिक चिल्ला रही है लड़का आ रहे लड़का आ रहे शेर की लड़का आ रहे। तो भैया हमें आला हज़रत का शेर याद आ गया, कोई क्यों पूछे तेरी बात रज़ा तुझसे कुत्ते हज़ार फिर, कोई क्यों पूछे तेरी बात रज़ा तुझसे कुत्ते हज़ार फिरते हैं। और ये लोग चिल्ला रहे हैं क्या, लड़का आ रहे लड़का आ रहे शेर की लड़का। भैया शेर नहीं है ये कुत्ता है। <laughs> चलिए आगे देखते हैं,
और एक जुमला बढ़ा दूं, कल के जलसे में मैं बोल कर आया था, कल्याण में कल जलसा था, वहां मैंने भी इसको इसके ताल्लुक से यही जुमले बोले कि अगर ये munazre के लिए नहीं बैठा और ये किताब अगर ये दिखाने के लिए हमें तैयार नहीं, तो मैं मान लूंगा कि इसके नुतफे में फर्क है, ये हराम की औलाद है, ये किसी अच्छे माँ बाप की औलाद नहीं, किसी रंडी की औलाद है।
बढ़ा दो।
इस
अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। अपने आप को अहले सुन्नत कहने वाले इस तरीके की गंदी गालियां दे रहे हैं पब्लिक में। किसी की माँ को माज़ अल्लाह माज़ अल्लाह रंडी बोल रहा है, तौबा तौबा अस्तगफिरुल्लाह। ऐसे जाहिलों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला या तो हिदायत दे दे और या तो उनको इतना बर्बाद कर दे, हलाक कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। तो सुन बे, तूने अहले सुन्नत ahlehadees को चैलेंज किया है, तू बहुत दिनों से मांग रहा है ना वो किताब कहाँ है, किताब कहाँ है, किताब कहाँ है। ले किताब तेरे सामने है, ले जाहिल मुतलक, देख किताब, देख किताब, ये देख किताब, ये है वो किताब जो तू सालों से मांग रहा है भीख में कि हमको किताब बता दो, किताब बता दो, किताब बता दो। ले देख ले, इस किताब का नाम है इस किताब का नाम है सीरत गौसे आज़म और इसके जो राइटर हैं वो हैं मोहम्मद दाऊद फ़ारूकी और इसके पेज नंबर 81 पे लिखा हुआ है, ये भी पढ़ ले, ठीक। तेरे जो ये अल्लामा हैं उन्होंने क्या क्या मेरे भाई काली उल्टी सीधी जो मेरे भाई उनकी जो करतूतें हैं ना, आज मैं आवाम के सामने खोलता हूँ। वर्ल्ड बाय वर्ल्ड इंशाअल्लाह पढ़ने जा रहा हूँ, सुन ले, गौर से देख ले इसको, जाहिल मुतलक, ठीक है। और इसका स्कैन इंशाअल्लाह मैं डाल भी दूंगा, अपलोड कर दूंगा, ले इसको सुन। एक दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला और पिराने पीर शेख अब्दुल कादिर, ठीक है, जिलानी रहीमुल्लाह, वो जन्नत में इकट्ठे सैर कर रहे थे कि नीचे केले का छिलका पड़ा हुआ था। अल्लाह ताला को माज़ अल्लाह दिखाई नहीं दिया और अल्लाह का जो पैर था, कदम था, वो फिसल गया, फिसल गया, फिसल गया, माज़ अल्लाह। अल्लाह का मतलब जो पैर था, कदम था, माज़ अल्लाह फिसल गया। तो भाई जो हज़रत पिराने पीर ने अल्लाह ताला का जो हाथ था उसको पकड़कर माज़ अल्लाह गिरने से बचा लिया। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, जा आज से तुम दस्तागीर हो। नाउज़ुबिल्लाह सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। ये देखिए, ये किताब ये जाहिल मांग रहा था और इसने गालियाँ दे के चैलेंज की थी कि वो किताब हमको दिखा दो। हम्म तौबा तौबा तौबा। ये देखिए, ये जो किताब शाया हुई है, ये शाया हुई है मकतबा, ये जो शाया हुई है, ये शाया हुई है मकतबा शिराजिया खानखा अहमदिया सैयदिया मूसा ज़ई शरीफ। ये देखिए, स्कैन थोड़ा ये धुंधला है इसलिए मैं थोड़ा इसको ठीक से पढ़ नहीं पाया। इंशाअल्लाह मैं इसको अपलोड कर दूंगा, आप सभी लोग इसको देखिए और खूब शेयर कीजिए और इस जाहिल के मुंह पे तमाचा मारिए कि किस तरीके से इसने झूठ बोल के आवाम को बेवकूफ़ बनाया, उनके बीस हज़ार रुपये भी खा लिए और बोला कि ऐसी कोई मतलब जो किताब है वो है ही नहीं दुनिया में, तो ये कहाँ से आ गई किताब जाहिल मुतलक। हम्म ले तूने हम, भाई हमारी माओ को गाली दिया, माज़ अल्लाह उनको उल्टा सीधा बोला, रंडी बोला, इसलिए मैंने तेरे को इस तरीके से मुंह तोड़ आंसर दिया। तो सामाइन इस वीडियो को खूब देखें, खूब शेयर करें, आज की तरह इसको फैला दें, इसको डाउनलोड करें, अपने अपने भाई अपलोड करें चैनल्स के ऊपर, ताकि इस फ़ारूक खान की जो हकीकत है इस गालीबाज की वो आवाम जान जाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब की इन इन जैसे जाहिलों से कौम की उम्मत की हिफाजत करे। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।